कि नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंखना हुम्योपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथ ही हम लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशे में शब्द के विशे में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साब अलर्जी हो गए ये अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन अलर्जी बर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टें, कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं allergy होती क्या है allergy साथियों आपका जो body होता है उसका एक defensive system होता है, immune system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hypersensitive हो जाता है तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cost करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थितियत पन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आप से milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आकेगा milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है अलर्जिन के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें सात्यों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है body में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच का जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहाँ एक भूर time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह की allergy वैसा symptom अगर आपके तो जो है वो नेसल एलर्जी है तो चीकों का symptom हा गया अगर आपकेatic area है तो इसकिन में आपके bul मज़ जांग sanity तो उसतरह कि लाली ओगी मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया, भारी वो स्केल साग है, भारी चकत्ता बन गया, तो इस तरह का different manifestations होते हैं, बात कर लेते हैं साथियों, इसका एक symptom में एक इस्थिति और होती है, इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस, यहाँ आपको जानकारी होनी चाहिए, यहाँ एक बहुत life-threatening, serious condition, medical condition होती है, जो कि allergies में होती है, जैसे क्या होता है, हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं, कि allergy है तो है, लेकिन allergy के में अगर यहाँ condition, आपके chronic condition डेवलाप हो गई, तो यहाँ life-threatening होती है, जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है, आप बेहोश हो जाते है आपका BP below हो जाता है, आपको पेन बहुत पर जाता है, और आपको तकलीफे होती है, और एक medical emergency के आप entitled होते हैं, तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है, तो आप इस word को वश ध्यान में रखें, बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की, इसका कारण साथियों जैसा आपने बताया, कि जब आपके कोई allergen आता है, आपका body का immune system होता है, वो उसको बाहरी particle एक intruder के रूप में, एक दुस्मन के रूप में recognize करता है, और आपका immune system IgE, जो immunoglobin होते हैं, वहाँ antibodies release करते हैं, और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं, कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं, कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है, कभी महीनों का, कभी सालों का, लेकिन यह पहचानते हैं, जित्ता ज्यादा पहचानते हैं, उतना ज्यादा आपको इसका बुरा response आता है, तो जब यहाँ पहचान लेते हैं, तो जब भी आपके manifestation के रूप में विभिन विभिन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए diagnosis के लिए डॉक्टर IgE का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क्षमता जो सरीर की है यही आपका antibody बना के आपको सही करने वाली चीज को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं dust allergy साथियों बहुत common allergy है धूल से आप बच नहीं सकते आज कल एक एक शहर के आवादी 35-45-45 लाख आवादी होती है लोगों की आप ऐसे में इती population density में धूल से नहीं बच सकते लेकिन अगर धूल से आपको allergy हो रही आपका immune system धूल के बिरुद धमला करके आपको कष्ट पहुचा रहा है तो उसको ठीक करने की हुमियोपेटी में बहुत कारगर दवाए है सबसे important दवा जो साथियों dust allergy की हुमियोपेटी में है वो है lycopersicum lycopersicum 32-23 दिन में तीन बार आप उसे सिती में ले सकते हैं जब आपको जरा सी भी धूल से allergy हो जाए जाए धूल से अलरजी हो ना को खुझ दी होने लगे चीके आने लगे सूजन आ जाए कुछ भी आ जाए जरा सी धूल से आपको दिकत होने लगे तो यहाँ दवा आपको ठीक कर देगी, permanently cure कर देगी और आपकी slightest drop dust से जो आपके allergy हो रही उसको कर देगी एक दवा आती है साथियों बहुत कारगर dust allergy किसी भी तरह की dust allergy हो आप एक दवा आती है पुथोस आप पुथोस 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले ले ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी dust allergy की स्थ ठीक होने में failure हो यहाँ दवा पुथोस बहुत अच्छी दवा है यहाँ आपके dust allergy को हमेशा के लिए खतम करने की चमता रखती है फिर साथियों किस्थिती आती है कि dust आई और dust के बाद आपके सीने में जक्रण हो गई धूल आई उससे आपको छीके नजला तो आपके सीने allergy से तो हमिवपैथी में उसको ठीक करने की बहुत कारगर दवा है ब्रोमियम आप ब्रोमियम 32 दो दो बून दिन में तीन बार ले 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 आप देखेंगे कि आपका जो धूल के कारण होने वाली complaints है चेस्ट में वहाँ खतम हो गई और आप ठीक हो गए फिर साथियों कि चिति को ठीक करने के वह उपैच्टी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है आसनी के अलबम थाटी दो दो बून दिन में तीन बार आप उसे शितिति में ले सकते हैं जब आपके धूल जरा सी धूल से भी आपके छीके नसला हो जाता हो आपका गलास उखता आपको तो थोड़ी थोड़ी देर पर प्यास लगती हो तो आपकी टक अवदा चोईस आसनी के अलबम है यह दवायती आपके अलरजी के विशह में अगर आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाटसाप न करेंगे इन दमाओं से आपको एलर्जी में फाइदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्य लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेडित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पह कर दो कर दो सकती है झाल झाल